मैं आपकी Smriti Mam आज आपको अध्याय 12 कहाँ गई गौरैया पढ़ाने जा रही हूँ। आ मेरी गौरैया आ, चीची फुदक गौरैया आ। आ मेरी गौरैया आ, चीची फुदक, यानी मेरी गौरैया आ जाओ, चीची करके फुदकती हुई गौरैया। मैं भी खाऊं तू भी खा, चोंच में दाना लेती जा, यानी कि मैं भी खाऊं तू भी मेरे साथ खा और अपनी चोंच में दाना भी लेती जा। केशव, दादी खाना खाते समय रोज किसे बुलाती हो? यानी यह आवाज किसकी थी? ये केशव की दादी की थी। यानी वह डेली चिड़ियों को प्रतिदिन गौरैया को बुला के उसे दाना देती थी। तो यहाँ केशव अपनी दादी से कहता है, दादी खाना खाते समय रोज आप किसको बुलाती हो? दादी, बेटा गौरैयों को बुलाती हूँ। दादी क्या कह रही है कि बेटा मैं गौरैयों को बुलाती हूँ। केशव, कैसी होती है गौरैया? केशव ने अपनी दादी से प्रश्न किया कि गौरैया कैसी होती है? दादी, गौरैया छोटे आकार वाली घरों में अधिकार से बसेरा करने वाली प्यारी सी चिड़िया होती है। पहले सुबह होते ही घर के आँगन में पेड़ पर घर के अंदर ची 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 करके शोर मचाती रहती थी। यानी दादी ने क्या कहा कि गौरैया छोटे से आकार वाली और घरों में अपना अधिकार जता के बसेरा करने वाली प्यारी सी चिड़िया होती है। पहले सुबह होते ही घर के आँगन में पेड़ पर घर के अंदर ची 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 करके शोर मचाती रहती है। तो दादी ने चिड़िया के बारे, गौरैया के बारे में बताया। हम रोटी के कुछ टुकड़े आँगन में डाल देते थे, वे उन्हें पाने के लिए आपस में झगड़ती थी, फिर मुँह में खाना लेके फुर से उड़ जाती थी। दादी ने क्या बताया कि हम रोटी के कुछ टुकड़ों को आँगन में डाल देते थे और वह उन्हें पाने के लिए आपस में ही लड़ती थी, फिर मुँह में खाना लेके फुर हो जाती थी। केशव, तो दादी अब गौरैया कम क्यों हो गई है? केशव ने दादी से क्या प्रश्न किया कि दादी अब गौरैया कम क्यों हो गई है? तो दादी क्या कहती है, बेटा अब बहुत से मोबाइल टावर बन गए हैं, इनसे निकलने वाली तरंगे गौरैया के कम होने का कारण है। खेतों में कीड़ों को मारने वाली विषैली दवाओं का अधिक प्रयोग भी इनके लुप्त होने का कारण है। दादी ने क्या बताया कि भाई आपका ये जो समय है, मोबाइल की उपयोगिता कुछ ज़्यादा ही बढ़ गई है, तो मोबाइल की उपयोगिता बढ़ने से मोबाइल टावर भी लगने लगे हैं। इन मोबाइल टावरों से जो तरंगें निकलती हैं ये गौरैया के कम होने का कारण है। खेतों में कीड़ों मा, कीड़े मारने वाली जो विषैली दवाएँ प्रयोग की जाती हैं, इसके कारण भी ये लुप्त होती जा रही।